चत्रा जिले के पथलगड़ा प्रखंड के मेराल गाउं में इन दिनों चुडैल का आतंक चाया हुआ है। गाउं के लोग बेहद आतंकित हैं। शाम ढलते ही गाउं में शमशाम जैसा सनाटा पसर जाता है। सब लोग अपने घरों में क्याद हो जाते हैं। चत्रा में चुडैल की ये पूरी कहानी देखिए। क्या आपने कभी चुडैल को देखा है। क्या कभी भूतों से सामना हुआ है। या भटकती रूह को आपने कभी महसूस किया है। शायद जवाब होगा नहीं। ये सब अंध विश्वास की बाते हैं। लेकिन चत्रा में एक ऐसा गाउं है। जहां चुडैल के डर से लोग शाम होते, अपने घरों में एक कैद हो जाते हैं। पथलकड़ा प्रखंड के मेराल गाउं की ये तस्वीरे हैं। यहां इंदीनों चुडैल का आतंक छाया हुआ है। गाउं के लोग इतने दहशत में हैं, कि शाम होते ही किवाल बंद का, खुद को कैद कर लेते हैं। गाउं के स्कूल और पंचायत भवन में भूत, प्रेत और चुडैल का ठीकाना बताया जा रहा है। मेराल गाउं में भटकती आत्मा का खौफ पसरा हुआ है। पूरा इलाका शाम होते ही सुनसान पर जाता है। गाउं वाले रात को सुकून से सो नहीं पाते, और अध्यजगी कच्ची निंद में सोते हैं। जिसकी वज़ा से कई लोगों का दावा है कि उन्हें रात भर अजीव आवाजें सुनाई देती हैं। कुछ लोगों का यहां तक मानना है कि चुडेल दिन में भी दिखाई देती हैं। जिसकी वज़ा से एक लड़की की मौत हो चुकी है। मिराल गाउ में स्कूल और पंचायत भवन में चुडेल के होने की खवर से लोग परिशान है। लेकिन स्थानिय वीडियो की दलील है कि सब अंधविश्वास की बाते हैं। मिराल पंचायत को कुछ दिन पहले कुरंटीन सेंटर बनाया गया था। लेकिन कोई शिकायत नहीं मिली। जल्द ही गाओं में अंधविश्वास के खिलाफ जागुरुकता अभियान चलाया जाएगा। यह एक अंधविश्वास है, वहाँ पे किसी भी परकार का यह जुड़ाई का साया का कोई बात नहीं हो, मेरा कुरंटाइन सेंटर भी रहा है। और वहाँ पे बहुत सारे जितने भी प्रवासें मजदोर आयते हैं। अंधविश्वास और अफवास से चत्रा के मेराल गाउं में चुडएल का डर पसरा हुआ है। अगर प्रशासन जागुरुकता अभियान चलाता है तो निश्चित ही ग्रामणों को डर से मुक्ति मिलेगी और सुकून की जिंदगी जी सकेंगे। झाल प्रशासन जागुरुकता अभियान चलाता है।